नमस्कार, मोंगाबे-हिन्दी में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं सीनियर इन्वायरमेंट जर्नलिस्ट और मोंगाबे-इंडिया के संपादक एस गोपीकृष्ण वारियर। आज हम आपसे समझेंगे कि आईपीसीसी असेसमेंट रिपोर्ट क्या है, भारत के संदर्भ में इसका महत्व क्या है और इससे जुड़ी अन्य गूढ़ बातें। तो गोपी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद कुंदन।
क्या आप हमारे दर्शकों को सरल भाषा में समझाएंगे कि आईपीसीसी एआर6 रिपोर्ट क्या है?
बहुत कुंदन जी, आप जानते हैं कि आईपीसीसी इंटरगवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज है। उसको आप हिंदी में बोलेंगे तो अंतर्देशीय एक पैनल है जिसमें एक सौ पचानवे राष्ट्रों के राष्ट्र, राष्ट्र उसमें मेंबर्स हैं। और ये, ये इस, इस पैनल की महत्वपूर्णता ये है कि ये, ये जो climatechange का मुद्दा है, चेंज हो रहा है और बाकी कोई लोग है, तो ऐसे जो तर्क है इस, इसके लिए साइंटिफिक माने वैज्ञानिक तौर से इसका, इसका सही रूप क्या है, इस, इसके बारे में पता करने के लिए एक, एक बॉडी है आईपीसीसी, इंटरगवर्नमेंटल पैनल of क्लाइमेट चेंज। इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो आईपीसीसी जो, जिसको यूनाइटेड नेशंस ने, यूनाइटेड नेशंस ने इसको, इसको क्रिएट किया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, नाइनटीन एटी एट में। और, और आप, आप, आप ये जानते हैं कि ये जो climatechange कन्वेंशन है, जो जलवा-, जलवायु परिवर्तन का जो कन्वेंशन है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, कन्वेंशन है, उसका जन्म हुआ उन्नीस सौ बानवे में, नाइनटीन नाइंटी टू में। सो, आ, आ, तो, तो ये जो आईपीसीसी बॉडी है वो इस climatechange कन्वेंशन से पहले ही इंटरनेशनल बॉडी ने क्रिएट किया। नाउ, इसकी जरूरत ये थी कि उस समय से जब से अंतर्राष्ट्रीय तौर में आ, जलवायु परिवर्तन के ऊपर बात चल रही थी, तब से तर्क हो रहा था कि जलवायु परिवर्तन हो रही नहीं हो रही है, तो इसके, इसके एक साइंटिफिक ट्रूथ देने के लिए ये बॉडी को क्रिएट किया। अब ये बॉडी दो, आईपीसीसी दो संगठनों, संगठन इसको होस्ट करते हैं। एक है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, जो आप जानते हैं कि यूनाइटेड नेशंस का सबसे सर्वोच्च परिस्थिति के ऊपर वाला प्रोग्राम है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम है। और दूसरा है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो मेट्रोलॉजिकल, आई डोंट मेट्रोलॉजिकल को क्या बोलते हैं आप हिंदी में, मेट्रोलॉजिकल माने जो आ, वेदर के ऊपर you know research करते हैं, जो वेदर चेंज वगैरह, तो उसका ऑर्गेनाइजेशन, ये दोनों ये दोनों ऑर्गेनाइज संस्था इसको होस्ट करती है, डब्ल्यू एम ओ और आईपीसीसी होस्ट करती है। अब ये आईपीसीसी क्या करती है कि ये, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हर एक पाँच छह पाँच साल, छह साल, सात साल, you know, वो वो थोड़ा बहुत इधर उधर जाता है, पर हर एक पाँच छह सात साल में आ, आ, ओके मैं उसके पहले मैं आईपीसीसी का आईपीसीसी कैसे ऑर्गेनाइज है ये बताता हूँ, ताकि ये आईपीसीसी से एक लूज बॉडी बोल सकते हैं, जो जो आ, हजारों वैज्ञानिक जो climatechange के आ, हिस्सों के ऊपर काम कर रहे हैं अपने अपने लेबोरेटरीज में आ, आ, ये ये पूरे ग्लोब में जहां जहां पर है वहां पे वो काम कर रहे हैं। जैसे कि सी लेवल राइज के ऊपर सबसे सर्वोच्च काम हो रहा है ऑस्ट्रेलिया के सी एस I R O में। हमारे जो सी एस I R है, वैसे ऑस्ट्रेलिया का सी एस I R O है, वहां पे एक डॉक्टर जॉन चर्च बोल के हैं, वो उसके ऊपर ऐसे हर एक मुद्दों पे I P climatechange के मुद्दों पे आ, काम हो रहा, कहीं कहीं लैब्स में काम हो रहे हैं। ये काम ये काम काम किए साइंटिस्ट आईपीसीसी रिपोर्ट बनाते हैं, वो रिपोर्ट लिखते हैं और हर पाँच छह साल में वो एक असेसमेंट रिपोर्ट ले आते हैं। और ये असेसमेंट रिपोर्ट में वो ये देखते हैं कि पिछले पाँच छह साल में आ, इस मुद्दे पर, माने सी लेवल राइज के मुद्दे पे, आ, आ, गर्मी बढ़ने के मुद्दे पे, वार्मिंग के मुद्दे पे, लैंड टेम्परेचर राइज के मुद्दे पे, नहीं तो आ, सी सी टेम्परेचर राइज के मुद्दे पे, डीप सी टेम्परेचर के मुद्दे पे, आ, या ग्लेशिएशन माने जो ग्ले, ग्लेशियर्स को क्या बोलते हैं, हिम, हाँ हाँ बर्फ या बर्फ बर्फ कितना पिघल रहा है, इस इस मुद्दों पे ये लोग क्या क्या साइंटिफिक तौर से क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है पिछले पाँच छह सालों में, इसका वो एक असेसमेंट करते हैं और वो साइंटिफिक असेसमेंट हो जाता है।
हिमालय, हिम हिम बर्फ कह लें।
पर साइंटिफिक असेसमेंट साधारण लोगों के के पास नहीं पहुंचती है और इससे भी महत्वपूर्ण जो लोग ये इन राष्ट्रों में जो डिसीजन लेते हैं, जो मंत्री लोग हैं, उनको साइंटिफिक लैंग्वेज की समझ नहीं होती है, उनकी साइंटिफिक भाषा की समझ नहीं होती है। तो तो दूसरा प्रोसेस है, first first process scientific assessment है, दूसरा प्रोसेस ये उतना ही महत्वपूर्ण है, ये इन साइंटिफिक ट्रूथ को कैसे समरी फॉर पॉलिसी मेकर्स, माने जो लोग इन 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 चीजों पे डिसीजन लेते हैं उनको उनको कैसे उनके लिए बताया जाए। तो ये समरी फॉर पॉलिसी मेकर्स और ये इसका ये होता है। नाउ ये इस बार जो हो रहा है, जो अभी पिछले सोमवार से शुरू हुआ ये प्रोसेस, ये आईपीसीसी के छठवा छठवा असेसमेंट रिपोर्ट का रिपोर्ट रिपोर्ट प्रिपेयर करने का प्रोसेस है। इसमें ये साइंटिफिक प्रोसेस पहले से चल रहा है, बैकग्राउंड में चल रहा है, पर अभी क्या होगा कि ये जो अप्रैल 6 से सॉरी मैं अप्रैल की बात कर रहा हूँ, जुलाई 26 से अगस्त 6 तक जो वर्किंग ग्रुप, इसमें तीन वर्किंग ग्रुप के ऊपर डिवाइड हुआ है। ये पहले वाले वर्किंग ग्रुप का मीटिंग हो रहा है और अगस्त 6 तक पहले वाला वर्किंग ग्रुप इसका रिपोर्ट बनाएगा और उसके बाद आ, बाकी सब प्रोसेस चलेगा।
तो आपसे, आपकी बातों से जो मैं समझ पाया वो उसको मैं थोड़ा समराइज करूँगा अपने पार्ट दर्शकों के लिए कि पिछली रिपोर्ट से अभी वर्तमान तक में जो वैज्ञानिक डेवलपमेंट हुए हैं climatechange को समझने के लिए, उस पे जो वैज्ञानिक काम करते हैं उसकी समझ को एक, एक रिपोर्ट में समराइज करते हैं कि हमने पिछले पाँच छः साल यानी पिछली रिपोर्ट से अब तक में क्या दूरी तय की है, हमारी समझ में कितना विकास हुआ है, उसको समराइज करके जो रिपोर्ट तैयार की जाती है उसी को हम असेसमेंट रिपोर्ट कहते हैं। कैसे?
यस, असेसमेंट
तो आपने वर्किंग ग्रुप की, क्या हमारे दर्शकों को ये समझाएँगे आप कि इसमें कितने वर्किंग ग्रुप होते हैं और कौन-कौन से मुद्दों पे काम किया जाता है?
हाँ, तो ये जो हर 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 बार जब ये असेसमेंट रिपोर्ट बना बनाने की प्रक्रिया शुरू होती है, ये प्रोसेस यूजुअली एक से डेढ़ साल लगता है। और और इसमें तीन वर्किंग ग्रुप होते हैं। पहला वाला वर्किंग ग्रुप जैसे जो अभी इस साल ऑनलाइन मिल रहा है, इंटरनेट पे बात कर रहे हैं, वो फिजिकली तो हर लोग बैठक नहीं कर सकते अभी ये इस, इसके कारण, कोरोना के कारण, तो वो ऑनलाइन पे बात कर रहे हैं। और ये ये वर्किंग ग्रुप वन है physical basis of climate science. तो ये पहले वाला वर्किंग ग्रुप देखता है कि आ, आ, वो हमारे अर्थ का एक हेल्थ रिपोर्ट कार्ड बोलिए, नो हेल्थ रिपोर्ट कार्ड बनाते हैं वो। आ, तो उसमें आप फर्स्ट वर्किंग ग्रुप बताते हैं कि ये पिछले छह सात साल में गर्मी कितना बड़ा है, हुँ? कितना ज्यादा लैंड टेम्परेचर, भूमि के टेम्परेचर में कितना इंक्रीज हुआ है, सी टेम्परेचर में कितना बढ़ोतरी हुई है, ग्लेशिएशन, ग्लेशियर्स कितना मेल्ट हुए हैं, ये सब मुद्दों पे वो फिजिकल स्टेटस बताती है। तो first report is, first working group report is physical status. तो उसके उसके तो अगस्त छह तक पूरी दुनिया को ये पता चल जाएगी कि आ, अभी हेल्थ रिपोर्ट क्या है, environmental health report of the world क्या है, ये पूरे दुनिया को पता चल जाएगी। अब उसके बाद फरवरी 2022 में दो सौ दो दो हजार
बाईस।
बत्तीस बाईस में दो दो हजार दो हजार बाईस में फर्स्ट सेकंड वर्किंग ग्रुप का बैठक होगा।
दो हज़ार बाईस।
वो ऑनलाइन होगा या फिजिकल होगा या हमें पता नहीं अभी कैसा चल चलेगा, पर वो वर्किंग ग्रुप में आ, वो ये देखेंगे कि आ, इस इसका इम्पैक्ट क्या होगा, ये जो रिपोर्ट कार्ड से विभिन्न राष्ट्रों में क्या उस उससे क्या फर्क पड़ रहा है, क्या उसका असर क्या है, आ, ये ये पता, उसका इम्पैक्ट क्या होगा। और ये वल्नरेबिलिटी, वल्नरेबिलिटी माने विभिन्न राष्ट्रों में विभिन्न जगहों में इस इससे कितना नुकसान होगा, कितना नुकसान नहीं होगा। और एडेप्टेशन के ऊपर, एडेप्टेशन माने इस इस ये हो रहा है पर उसको एडेप्टेशन उसमें कैसे हम जी सकते हैं, इसके बारे में सेकेंड ग्रुप करेगी। और ये थर्ड वर्किंग ग्रुप का जो रिपोर्ट है, इसके लिए उसका बैठक मार्च 2022 में होगा, टू 2022, और उस उस पे ये मिटिगेशन के ऊपर, ये इसको कैसे संभाला जा सकता है, इसके ऊपर रिपोर्ट आएगा। और ये सब मिला के, ये तीनों रिपोर्ट मिला के अगस्त सितंबर दो, दो, 2022 में आ, इसका एक सिंथेसिस रिपोर्ट बनाएंगे। सो सिंथेसिस रिपोर्ट में इसको सबको मिला के, तो वो सिंथेसिस रिपोर्ट वो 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 समरी फॉर पॉलिसी मेकर्स होगा उसके लिए, वो उसमें जिससे फिर दुनिया उसके बाद 2022 के बाद ए आर पाँच की बात नहीं करेगी, फिर दुनिया ए आर छह से बात करेगी। सो ए आर छह उस बेसलाइन, जैसे वो साइंटिफिक बेसलाइन बोलते हैं, पूरे climatechange डिस्कशंस में साइंटिफिक बेसलाइन अगस्त सितंबर के बाद, जैसे वो समरी सिंथेसिस रिपोर्ट और समरी फॉर पॉलिसी मेकर्स है, उसके बाद वो उसका बेसलाइन बन जाएगा।
बढ़िया, आपने हमारे दूसरे प्रश्न का जवाब दे दिया। जैसे हम ये समझना चाहते थे कि एआर6 की प्रक्रिया में कितना समय लगेगा, तो मैं अपने तीसरे प्रश्न पे आता हूँ। आईपीसीसी की शुरुआत हुई कैसे और इसका उद्देश्य क्या है?
आईपीसीसी की शुरुआत, जैसे मैंने आपको पहले बताया, इस ये चार साल पहले जो आ, आ, ये जो उन्नीस सौ बयानवे में जो यूएन यूएन कॉन्फ्रेंस हुआ था, UN conference of environment and development, जिसको हम रियो समिट भी बोलते हैं, और वहां पे आ, दो महत्वपूर्ण कन्वेंशन, तीसरा भी आया था पर तीसरा थोड़े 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 देर के बाद आया था। दो महत्वपूर्ण कन्वेंशन जो आए थे, एक तो जलवायु परिवर्तन के ऊपर है और दूसरा जैव वैविध्य के ऊपर। So convention on biological diversity and convention on climatechange. जो तीसरा वाला है उसको भी एक साथ ही हम उसकी बात करते हैं, पर वो थोड़े थोड़े दिन के बाद आया था। तो वो वाला है combat UN convention for combating desertification, माने जो डेसर्टिफिकेशन को कम्बैट करने वाली है। तो ये तीन प्रक्रिया हुई थी। तो ये जब ये तीन ये अब हम केवल climatechange के बारे में बात करेंगे, कन्वेंशन के बारे में बात करेंगे। आ, ये जो प्रक्रिया climatechange कन्वेंशन के चार साल पहले, जब बयानवे से पहले उन्नीस सौ अट्ठासी में आईपीसीसी का संगठन किया गया, बहुत सारे लोग बोलते हैं जल परिवर्तन हो रहा है, और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जलवायु परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो आ, इन दोनों का डिबेट अभी भी दुनिया में सब सब जगह है। तो उसका साइंटिफिक ट्रूथ क्या है? एक, एक तो साइंटिफिक ट्रूथ होना जरूरी है जिसके ऊपर से हम डिस्कस कर सकते हैं। वो वो बनाने के लिए आईपीसीसी का आयोजन किया गया और ये उस समय से ये रिपोर्ट्स बना रहे हैं। पर इन इन रिपोर्टों के बीच में और एक महत्वपूर्ण तरह की रिपोर्ट आती है और और वो वो भी बताना बहुत जरूरी है, तभी वो आईपीसीसी का पिक्चर पूरा होता है। आ, ये जो असेसमेंट रिपोर्ट है वो जैसे मैंने आपको बताया हर पाँच साल, छह साल, सात साल में साइंटिफिक ट्रूथ क्या है उसके बारे में बताते हैं। इनके बीच में स्पेशल रिपोर्ट्स भी पब्लिश होता है। स्पेशल रिपोर्ट्स माने किसी एक मुद्दे पर अंतरराष्ट्रीय तौर से वैज्ञानिक और पॉलिसी मेकर, उनके पॉलिसी मेकर, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, वो उस पर एक रिपोर्ट बनाते हैं और वो रिपोर्ट उस मुद्दे पर बेसलाइन बन जाता है उसके बाद। हम्म जैसे 2012 में आ, आ, दो हज़ार दो हज़ार बारह में रेक्स मान के एक, आ, नाम का एक रिपोर्ट आया था, माने special report on extreme weather events. So extreme weather events माने ये जो बाढ़ है, जो नो ड्राउट है, ड्राउट इज व्हाट,
सूखा,
सूखा है, बाढ़ है, आ, ए, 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 उसके ऊपर और इस इसके ऊपर एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स के ऊपर रिपोर्ट।
सूखा।
और दो दो हज़ार अठारह में और एक महत्वपूर्ण रिपोर्ट आई थी और वो है Special report on 1.5 degree centigrade, माने कैसे ये जो गर्मी बढ़ रही है दुनिया में, वो कैसे डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड में आ, उसको लिमिट किया जाए। माने अगर एंड ऑफ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में, माने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को वो लेते हैं एटीन फिफ्टी, अठारह सौ पचास से उन्नीस उन्नीस सौ तक, नाइनटीन हंड्रेड तक।
99।
सो ये, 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 ये पीरियड को इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पीरियड करके डिफाइन किया गया है आईपीसीसी ने। तो उन्नीस सौ में अगर आ, आप जहां पर है, आप दिल्ली में हैं, दिल्ली का एनुअल एवरेज टेम्परेचर, हाँ, माने एक, एक, एक वर्ष का annual temperature let's say thirty degrees है, तो कैसे दो, दो, दो हजार एक सौ में, सन दो हजार एक सौ में, टू थाउजेंड वन हंड्रेड में कैसे इसको एक इकतीस पॉइंट दशमलव पाँच, थर्टी वन पॉइंट फाइव डिग्रीज में सीमित किया जाए। हम्म, सो अभी का जो कैलकुलेशंस है इससे तो लगता है कि ये, आई मीन डेढ़ की तो बात आप छोड़िए, दो भी छोड़िए, इसके पहले दो की बात हो रही है, दो भी छोड़िए, साढ़े तीन और चार के बीच में जाकर रुकेगी। तो, तो इसमें कैसा प्रयास किया जाए अंतर्राष्ट्रीय तौर में कि इसको डेढ़ में सीमित करें। इसके ऊपर एक स्पेशल रिपोर्ट आया था, और अगर ये डेढ़ से बढ़ा तो इससे क्या-क्या नुकसान हो सकता है इसके बारे में। और दो रिपोर्ट्स आए थे, एक तो लैंड के ऊपर था, यू नो भूमि कैसे आ, इसके ऊपर था, और एक क्रायो यू नो वो ग्लेश, ग्लेशियर्स के ऊपर। सो ऐसे ये स्पेशल रिपोर्ट्स भी बहुत महत्वपूर्ण रखते हैं। तो अगर आप आईपीसीसी का टोटल पिक्चर जा, जानेंगे तो ये असेसमेंट रिपोर्ट और स्पेशल रिपोर्ट दोनों मिलके वो दुनिया का climatechange के ऊपर बात साइंटिफिक ट्रूथ बोलते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, इस साल आने वाली जो असेसमेंट रिपोर्ट है उसका क्या महत्व है?
भारत के लिए या पूरे दे, पूरे देश के, पूरी दुनिया के लिए?
अब अभी तो हम पूरी दुनिया के लिए समझें। अगला प्रश्न हमारा जो है वो भारत के संदर्भ में होगा।
हाँ, तो, तो पूरी दुनिया के लिए ये, ये एक बहुत महत्वपूर्ण समय पे आ रही है, आ, क्योंकि आ, आप, आ, आप जानते हैं कि आ, पिछले दो, आ, 2020 में एक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की आ, होना था जो नहीं हुआ। आ, हमारा जो आखिरी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ 2019 को हुआ, 19 में हुआ, 2020 में, और 2020 बहुत, बहुत ही दुनिया के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो हमारा जो प्रक्रिया चल रहा है उन्नीस सौ बानवे से, 1992 से जो प्रक्रिया चल रहा है, जिसमें हम ये जो climatechange को हम लिमिट करना चाह चाह रहे हैं, वो 2020 में मीटिंग नहीं हुआ तो 2021 में होगा। तो इस साल नवंबर में इंग्लैंड में ग्लासगो बोल के जगह पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, माने ये जो जो जिन जिन राष्ट्रों ने ये climatechange कन्वेंशन को स्वीकार किया है उनके रिप्रेजेंटेटिव्स का बैठक होगा ग्लासगो में। तो इसके पहले ये जो एआर6, एआर6 तो पूरी तो नहीं आएगी जैसे मैंने आपको बताया, पहली रिपोर्ट आएगी, वो पहली रिपोर्ट है एटलीस्ट वो दुनिया का हेल्थ कार्ड आएगा। तो वो हेल्थ कार्ड इसके लिए अब जो भी डिस्कशन ग्लासगो में होगा वो इस हेल्थ कार्ड के ऊपर होगा। तो ये पूरा फ्रेमवर्क बदल रहा है। जैसे आपको पता है कि इसके पहले जो फ्रेमवर्क था उसमें उन्होंने दो करके जो भी राष्ट्र हैं उनको दो करके उन्होंने विभाजन किया था। एक जो डेवलप्ड कंट्रीज जिनको मिटिगेशन के लिए उनको आ, ये climatechange रोकने के लिए एमिशन जो ग्रीन हाउस गैस से जो ग्रीन गैस से एमिशंस होता है उसको रोक उसको कम करने के लिए उन, उन उनके लिए टारगेट्स थी। और जो उस जमाने के डेवलपिंग कंट्रीज you know जैसे उस जमाने में 1992 में भारत एक डेवलपिंग कंट्री माना गया जाता था, चीन एक डेवलपिंग कंट्री माना जा, जाता था। सो इन इन कंट्रीज को दूसरे एक लिस्ट में इन इन कंट्री इन इन राष्ट्र थे और और इन राष्ट्रों को टारगेट्स नहीं थे। हम्म आ, वो था क्योटो प्रोटोकॉल वगैरह उनका फ्रेमवर्क, क्योटो उसको क्योटो प्रोटोकॉल फ्रेमवर्क बोलते हैं। सो सो 2015 में जब आ, पेरिस में आ, ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुआ और पेरिस एग्रीमेंट सभी राष्ट्रों ने पेरिस एग्रीमेंट को अपनाया, तो पेरिस एग्रीमेंट में ये बताया गया कि 2020 से क्योटो प्रोटोकॉल का फ्रेमवर्क खत्म हो जाएगा और ये पेरिस एग्रीमेंट का फ्रेमवर्क शुरू होगा। और पेरिस एग्रीमेंट में ऐसा हुआ है कि डेवलप्ड कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज करके विभाजन नहीं हुआ। सो सभी कंट्रीज को, सभी राष्ट्रों को अपने अपने तौर से, अपने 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 जो जो भी वो वो जो भी वो ठीक समझे, अपने कैलकुलेशंस के हिसाब से वॉलंटरी कॉन्ट्रीब्यूशंस डिक्लेयर करना था। मैं भारत इतने साल में 2030 तक ये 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 करेगी, चीन ये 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 करेगी। सो, ऐसे ऐसे जो वॉलंटरी कॉन्ट्रीब्यूशंस है वो फ्रेमवर्क में जा रही है इस साल। तो इस समय पे एक ऐसा एक साइंटिफिक रिपोर्ट आना आ, आ, सबके लिए इतना ये इतना महत्वपूर्ण है कि जानना अभी वर्ल्ड का सिचुएशन कैसा है।
और इस सिचुएशन को आ, आ, रखते हुए, मन में रखते हुए अब क्या-क्या चीज करना है ताकि ये आ, आ, जल जलवायु परिवर्तन ज्यादा बढ़े नहीं। तो इसके लिए ये साल बहुत इम्पोर्टेंट है।
हमारा जो आखिरी प्रश्न है गोपी, वो है भारत के लिए आईपीसीसी असेसमेंट रिपोर्ट का क्या महत्व है, खासकर एआर6 के संदर्भ में आप इसको बताइए।
हाँ, तो तो भारत के लिए भी, भारत के लिए मैंने जो दुनिया के बारे में बताया उसके ऊपर in addition to that you know महत्व ये है कि एक तो जैसे मैंने बोला भारत इसके पहले भारत के लिए टारगेट कमिटमेंट्स नहीं थी, अभी भारत में कमिटमेंट्स है और भारत ने you know commitments अपने आईएनडीसी में बताया है कि you know it will it will reduce वो अपने क्या बोलते हैं एमिशंस एमिशंस जो ग्रीन हाउस गैस उनके एमिशंस को, एमिशंस इंटेंसिटी को uh, अपने जीडीपी के ऊपर 23 से 35 33 टू 35 परसेंट कम करेगी दो 2030 में। और ये 2030 में जो कम करेगी उसका बेसलाइन वैल्यू 2005 का है। सो सो उस वैल्यू से कम करेगी। और चालीस चालीस प्रतिशत माने जो भी हमारा बिजली का उत्पादन है रिन्यूएबल सोर्सेस से चालीस चालीस प्रतिशत उसका भाग होगा। ये कमिटमेंट किया हुआ और फिर उसके हम कैसे कार्बन को सिक्वेस्टर करें, कार्बन को, कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे स्टोर करें, इसके लिए हम इतने इतने पेड़ पेड़ उगाएंगे, इतने एरिया में पेड़ उगाएंगे। ये पिक्चर्स के ऊपर ये अभी पांच साल हो गए और भारत इस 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 रास्ते पे चल भी चुकी है, you know. और जैसे आपने ही लिखा है और हमारे हमारे और भी पत्रकार दोस्तों ने लिखा है कि रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी में हम हम काफी दूर चल चुके हैं। तो ये सब इस तो एक एक कंपैरिजन हो जाता है कि you know दुनिया का climatechange का रिपोर्ट कार्ड क्या है और ये रास्ता हमने लिया है, क्या ये रास्ता ठीक है या इस रास्ते को हमें और भी तेज करना पड़ेगा। और दूसरी बात ये है कि इसके ऊपर और जो पॉलिसीज, भारत सरकार की पॉलिसीज हैं, उसको क्या वो ठीक रास्ते से चल रही है नहीं है, आ, ये चीज को भी कंपेयर करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण ये बन जाता है वर्किंग छह का रिपोर्ट। इसमें इसमें तीन आ, तीन पॉलिसीज हैं। एक तो आ, जैसे आ, आ, मैंने बताया कि आ, ये जो एनर्जी ट्रांजिशन हो रहा है, हम हम फॉसिल फ्यूल माने कोयले या तेल के जगह पर हम सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा और you know wind energy का पॉलिसी है, क्या वो ठीक स्पीड से जा रहा नहीं जा रहा, उसको क्या कैलिब्रेट करना है, तो वो एक वो एक पॉलिसी है। और दूसरा है ये ये एनर्जी ट्रांजिशन जब चल रहा है उसी के साथ साथ जब हमारा ये आ, कोरोना के कारण से पहली बार लॉकडाउन हुआ, उसके बाद जब सरकार ने नेशनल गवर्नमेंट ने आ, ये ये इकोनॉमी शुरू करने के लिए, किक स्टार्ट करने के लिए पॉलिसी दिया, उसमें कोल माइनिंग पे भी थोड़ा प्रमोशन हुआ है, माने कोयले के खनिज खनिज को ज़्यादा बढ़ाने के लिए उसमें भी थोड़ा प्रमोशन हुआ है।
है ना?
तो तो वो एक ही साइड में दो दो हो गए ना, एक साइड में आप रिन्यूएबल एनर्जी को सपोर्ट कर रहे हैं, दूसरे साइड कोयले को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये कैसे बैलेंस करना है, ये ये दूसरा मुद्दा है। और तीसरा, भारत काफी प्रेशर पे है कि ये जो नेट जीरो माने जो जितना आप ग्रीन हाउस गैस आप एटमॉस्फेयर में डाल रहे हो, उतना ग्रीन हाउस गैस आप सेक्वेस्टर कर रहे हैं, माने उसको आप पकड़ रहे हो, उसको आप स्टोर कर रहे हो, उसको आप इस्तेमाल कर रहे हो, उसको सोख ले रहे हैं।
सोख ले रहे हो।
तो ये दोनों नेट जीरो करने के वो एक, तो ये तीनों प्रोसेस के ऊपर एक एक क्या बोलते हैं बेस लाइन आपका एआर6 में आएगा, एआर6 में आपको आएगा, मिलेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद गोपी। सच में ये बहुत ही सारगर्भित और गूढ़ बातें हैं जो सामान्य तौर पे पाठकों के लिए, दर्शकों के लिए सुलभ और सरल भाषा में उपलब्ध नहीं है। तो आपको समय देने के लिए मोंगाबे-हिन्दी की तरफ से आभार। Thank you.